दिल्ली में बढ़ते प्रदोशन पर सुप्रीम कोट में सुनवाई बढ़ते वायू प्रदोशन पर सुप्रीम कोट ने जताई चिंता इस वक्त के बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं सुप्रेम कोट ने पटाकु पर बैन को आई वाश कहा और ऐसे में दिल्ली पुलिस को लगाई फटकार बड़ी जानकारी दिल्ली पुलिस को हल्फ नामा दाखिल करने का आदेश दिया और साथी 25 नवंबर तक हल्फ नामा दाखिल करने का आदेश दिया गया कोट ने STF और Special Sale बनाने का आदेश दिया बड़ी चानकारी आपको बता रहे हैं दिल्ली में बढ़ते प्रदूशन पर सुप्रीम कोट में सुनवाई बढ़ते वायू प्रदूशन पर सुप्रीम कोट ने चिंता जताई है और ऐसे में सुप्रीम कोट ने पठाको पर बैन को आई वोश कहा दिल्ली पुलिस को लगाई फटकार दिल्ली पुलिस को हल्फ नामा दाखिल करने का आदेश और ऐसे में सुप्रीम कोट ने पठाको पर बैन को आई वाश कहा दिल्ली पुलिस को फटकार भी लगाई गई दिल्ली पुलिस को हल्प नामद आखिल करने का आदेश दिया गया दिल्ली में बढ़ते प्रदूशन पर सुप्रेम कोट में सुनवाई हुई और ऐसे में बढ़ते वायू प्रदूशन पर सुप्रेम कोट में सुनवाई हुई है और बढ़ते वायू प्रदूशन पर सुप्रीम कोर्ट ने अपने चिंता भी व्यक्त की है और साथी ये कहा पटाकू पर बैन को उन्होंने आई वाश कहा और क्या कुछ अपडेट सुप्रीम कोर्दूशन को इन मुद्दो को लेकर सुनवाई हुई यह मुद्दा काफी लंबे समय से गरभाया हुई क्योंकि डिवाली की रात को जिस तरह से तमाम प्रतीबंदों के बावजूद आतिशबाजी हुई उसके बाद ही यह मुद्दा जो है सुप्रीम कोर्ट में आया और आज सुप्रीम कोर्ट में परस्नवाई इसमें दिल्ली पुलिस के कमिस्नर संजे रोरा को हलप नामा दायर करने की जहां पर आदेश दिये गहा है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से साथ इसाथ दिल्ली तरकार को भी फटकार लगाई है क्यूंकि पटागों पर जाने पर रोक लगाए गाई उसको रोकने में नकाम साबित हुई और इसी को लेकर दिल्ली पुलिस जवाब मागा है सुप्रीम कोर्ट में आपका दृट